तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव लिस्ट देने वाला हूँ अंडर 20,000 रुपीज वैल्यू फॉर मनी टेलिविजिन्स अल्रेडी मैंने एक टीवी बाइइंग गाइड किया हूँ वो वाला वीडियो अगर आप देखेंगे तो उसमें मैंने मैंने वेंशिन किया है कि more than 100 Hz रिफ्रेश रहना चाहिए लेकिन क्या करें अभी टीवी जो बेशते हैं वो more than 100 Hz का नहीं मिलता है अगर मिलता है तो भी बहुत महंगा होगा तो वितिन दीज प्राइज रेंज इवन आप अगर 25-30,000 रुपिस पेंड कर रहे हैं तो भी आपको थोड़ा मुश्किल है 100 Hz रिफ्रेश रेट वाला मिलने वाला टीवी तो इसके वज़ा से क्या करो अभी उतना बज़ेट तो नहीं रहेगा ना वितिन 20,000 वितिन 30,000 रुपिस अगर आप लेना चाहते है टीवी तो ऐसे जो अवेलेबल टीवी से उसी में लेना पड़ेगा तो ऐसे मैं अंडर 20,000 रुपिस में आज के इस लिस्ट में वितिन 20,000 रुपिस का अच्छा टीवी है मैं वो आपको लिस्ट दूँगा इन सारे टीवी का मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ अगर आप वहाँ से खरीदे करेंगे तो मेरे चानल को भी सपोर्ट होगा तो जो ले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले लिस्ट पर है आई फैलकॉन का 40 इंच FHD LED स्मार्ट टीवी है जी हां स्मार्ट टीवी इसमें कुछ स्मार्ट टीवी से ऐसे होते हैं जो खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है बट स्मार्ट रहता है मतलब कि उनका एप्स जो है वो डाउनलोड करना पड़ता है आपके मोबाईल में इन लिस्ट में से कोई भी टीवी लीजिए ये सारे चीज़ आपको मिलना चाहिए तो सबसे पहले आई फैलकॉन का 40 इंच FHD LED टीवी है विच इस अगें स्मार्ट टीवी FHD यानि की 1080p resolution विधिन 20,000 रुपीज आप कोई भी टीवी लीजिए HD रेडी टीवी वाला नहीं लेना है आपको ये ध्यान में रखिये आप जो भी टीवी लेंगे अटर 20,000 रुपीज वो आपको 1920 by 1080p resolution वाला ही लेना चाहिए विच इस ए मास्ट HD रेडी वाला नहीं लेना है बिलकुल तो मैं इन लिस्ट में Full HD TVs ही recommend किया हूँ तो iFalcon का थोड़ा disadvantage यह है कि 16 watts का output speaker मिलता है मतलब कि इतना जोर volume नहीं रहेगा and base जो है वो बहुत कम रहेगा iFalcon TVs में बट इसमें आपको 3 HDMI port मिलता है and 2 USB port which is an added advantage अगर आप ज्यादा multimedia devices connect करते है अपना console connect करना चाहते है या फिर कुछ ऐसे devices जो HDMI support करता है तो इसमें आपको 3 मिलता है option तो एक advantage है यह सारे के सारे TVs 60 Hz refresh rate में ही चलता है तो that's the first on the list second list पर है MarkQ again by Flipkart यह MarkQ actually international brand है यहाँ पर इंडिया में Flipkart बेशता है 43 inch का आपको Full HD smart LED TV मिल रहा है Full HD resolution again 1080p 20 watts speaker output भी है और आपको 3 HDMI port मिलता है 2 USB port मिलता है 60 Hz refresh rate है तो 20,000 रुपीज में again value for money TV then again list पर next है 40 inch Full HD LED TV from Vio यह वाला smart TV नहीं लेकिन क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग लिये है और इसका जो user review है बहुत अच्छा है तो इसके वज़े से मैं यह list पर recommend कर रहा हूँ 40 inch का है Full HD LED TV not smart 2 HDMI port है again speaker के दोर पर 16 watts का है थोड़ा disappointing thing so list पर next है Thompson का B9 Pro यह Thompson का B9 Pro अच्छा चल रहा है market में अभी ज्यादा से ज्यादा sale भी हुआ है and customer feedback भी बहुत अच्छा है तो इसके वज़े से मैं recommend कर रहा हूँ 40 inch का Full HD LED TV है जो की smart TV भी है again nice value for money under 20,000 रुपीज 3 HDMI port है 2 USB port है 60 Hz refresh rate and 20 watts का speaker output है तो सारे features आपको मिल जाएंगे under 20,000 रुपीज तो next and the last one in the list है Kodak का X-Smart TV again 40 inch Full HD smart TV है 18,500 रुपीज में आपको मिलता है इसमें भी Full HD 1080p 20 watts का speaker output है 3 HDMI port है और वैसे 2 USB port भी है तो इन सारे list में से आप कोई भी TV लीजिए you are safe क्योंकि under 20,000 रुपीज आपको smart TV मिलता है and Full HD resolution भी है 60 Hz refresh rate है जो कि अभी norm बन चुका है तो इन सारे list में से आप कोई भी अपने budget के हिसाब से TV ले सकते है तो ऐसे top 5 list related वीडियो अगर आप देखना चाते है तो hit that like button अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो like और share ज़रूर कीजे अपने friends के साथ तो subscribe करके बने रही है आप वो वीडियो भी देख सकते है तो चले दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए take care everyone बाई बाई वीडियो में सकते है